हलो बच्चों उमीद है आप फिट फाट होंगे और अपने क्लास 12 बोर्ट की जबरदस तैयारी कर रहे होंगे मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि अभी जो क्लास 12 की पढ़ाई है वो रटाफिकेशन पे बेज नहीं रह गई है क्योंकि आपका जो पेपर है बोर्ट का पेपर वो एप्लिकेशन बेस डाने लगाया है उसको चलते हुए उसको देखते हुए आपको अपने कॉंसेप्ट को बिल्ड करना ज़रूरी है और अगली बात ये कि कहीं 12 में तो पढ़ाई खतम तोड़ी हो जाएगी आप आगे भी इसलिए आप डिटेल्ड वीडियो देखें जहाँ पर कॉंसेट बिल्ड अप हो सकें कोई भी ट्विस्ट हो जाए कुश्चन में तो आप वहाँ से हटे नहीं जीत के ही निकलें इसी चीज़ को सपोर्ट करने के लिए मैं ये डिटेल्ड वीडियो की सिरीज लेके आया हू और आज हम लोग रे आप्टिक्स पर फाइनल पार्ट पे हैं अप्टिकल इंस्ट्रूमेंट पर हम लोग अप्टिकल इंस्ट्रूमेंट को पूरा पढ़ेंगे सारी डेरिवेशन वेगरा नुमेरिकल वेगरा सब देखेंगे ये जो सिरीज है इसके बाहर से कुछ नहीं आने वाला अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो आपको कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं कोकि ये पूरा स्लेबस कवर करती है सिरीज वो भी नया स्लेबस जो आपको सॉलिट तरीके से हल्प परेगी तो अगर आप ये चाहते हैं कि फुजिक्स आसान भाषा में आपको समझ में आए, वीडियो लक्षर देखने के बाद नुमेरिकल निकलने शुरू हो जाएं तो आप जट से अर्विन देकडमी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए for top quality content इसके पहले के part या इसके पहले के chapters के वीडियो आप देखना चाहते हैं तो मैं description में उनके link लगा दे र रहा है तो और ray optics and optical instrument class 12th board के लिए है और ये final part है जमदू का part number 5 मैंने किसी भी chapter के ज्यादा पार्ट नहीं किये जिसे ray optics एक बड़ा chapter आपके निगाह में रहता है उसके भी maximum 5 ही part किये हैं और सब superlative सारे derivations many numericals every concept everything is there तो आप इसको पढ़िए इसके अलाबा कुछ पढ़ने telescope astronomical telescope reflecting reflecting and their magnifying power ये हम लोग मोटे तोर पर पढ़ने वाले हैं कई बच्चे कहते हैं सर जो आप यहाँ पढ़ा रहे हैं उसका अगर pdf उनको मिल जाए तो पढ़ाई में काफी सहूलियत हो सकती है तो आप arvind academy का telegram channel join कर सकते हैं वहाँ इसका pdf में upload कर देता हूं इसका link भी description म क्लिक करके join कर लीजे कोई परिशानी की बात नहीं है कुछ बच्चे मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए arvind academy app है शाम को live classes होती हैं जहाँ पर आप अपने doubt को clear कर सकते हैं कि सर ये derivation आप करा रहे हैं यहाँ पर ऐसा क्यों हुआ इस numerical में मैं इसकी जगा ये method परोना mathematics जहाँ पर सारी चीज पढ़ाने के बाद आसान भाशा में derivation numerical सब कराने के बाद दो special हम लोग classes रखते हैं एक special class होती है NCRT corner के नाम पर जहाँ पर NCRT के सवाल में लगवाता हूँ और दूसरा जो topic रहता या lecture रहता हूँ डेडिकेटली रहता पी वाइक्यू कॉर रहा होगा अगर आप थोड़ी सी मैनत कर लेंगे तो मज़ेदार situation हो सकती है और पूरे course की जो complete course की फीस है total वो 999 है 80-50 रुपए महिना तो अगर आप चाहें तो enroll कर सकते है link description में दिया है click करके enroll कर लीजे और बहुत शानदार तरीके से मेरे साथ पढ़ाई कीजे चलिए आगे की बात कर लेते हैं अच्छा ये कहां पर enroll करेंगे अरविन देकैडमी एप को download कीजे उसकी store section में आपको enrollment का option मिलेगा इस courses को आप वहाँ पर दुरूना बैच जोइन कर सकते हैं आज का topic शुरू करते हैं हम लोग जो शुरू होता है simple microscope से तो पहले optical instrument का दो लाइन मे मतलब जान लेते हैं देखिए इशुर ने हमको या इस nature ने आखों के रूप में शानदार optical instrument हम इंसानों को दिया है जिसकी विज़े से हम चीजे देख पाते हैं लेकिन हमारी आखों की कुछ limitations हैं कि इससे जादा बड़ा या इससे जादा साफ हम नहीं देख सकते तो अग हम चोटी चीज़ को magnify करके देख सकते हैं आसमान में कोई star है उसको बड़ा करके देख सकते हैं और इसकी study कर सकते हैं यहाँ पर optical instrument का रूल आता है तो यह optical instrument कैसे कैसे शुरू होते हैं simple microscope compound microscope astronomical टेलिसकोब reflecting reflecting यह देखेंगे तो शुरुबात होती सबसे basic microscope से simple microscope simple microscope क्या है just a convex lens है और जो आप दिखते होंगे newspaper वगरा आता है और old age के लोग हो जाते हैं उनको दिखाई नहीं पड़ता चोटे अक्षर तो वो convex lens है ऐसे पढ़ लेते हैं वही simple microscope है आपका और उस simple microscope की बात यहाँ पर हम लोग करने वाले हैं तो इस simple microscope और a magnifying glass is just a convex lens of short focal length held close to the eye अब यह simple क्या है convex lens है जो आपकी आँखों के पास रहता है बिलकुल simple और कुछ नहीं अब इसमें जो simple microscope हुआ यहाँ पर हम देखेंगे कि जो भी optical instrument है इनकी जो final image बनती है ना उसके लिए magnifying powers और final image कहां बनेगी देखिए दो जगा पर हम बातचीत करते हैं तो final image की बा D का मतलब क्या है least distance for distinct vision जो की इनसानों के लिए 25 cm होती है तो यह 25 cm हमारी होती है यानि final image अगर D पर बनी तो उस समय magnifying power क्या है तब निकालेंगे और दूसरा अगर हम बना देए कि इसका जो image है वो at infinity है infinity तो उस समय हमारा magnification power at infinity कितना होने वाला है अच्छा दो-दो क्यों लेते हैं क्योंकि जिकिए D तो हमारा least distance at distinct vision का इससे करीब 25 cm से पास कोई object लाओगे तो साफ देख नहीं पाओगे वहाँ magnification निकालते हैं और जो infinity पेस लिए निकालते हैं कि वहाँ पर relax आई रहती है कोई strain नहीं पड़ता जब 25 cm पर कोई चीज लाते हो तो आँकों पर जोर पड़ता है तो लंबे समय तक आप उसको देखने में comfortable नहीं रहते और दूसरी जगा जब image बनेगी infinity पर तो आखे relax होती है हाँ उसका magnification जो deeper magnification है उससे थोड़ा बहुत कम हो सकता है इसलिए दोनों की बात हम देखेंगे जो भी microscope या telescope पढ़ने वाले हैं वहाँ पर दो चीज़े देखेंगे कि magnification deeper क्या आएगी and magnification add जो final image infinity पे है तो क्या बनेगी बात आपकी समझ में आई होगी य आगे बढ़ते हैं हम यहाँ चर्चा करने वाले हैं कि simple microscope की magnifying power M निकाल रहे हैं और image कहां बनी है least distance for distinct vision यानी capital D पर 25 cm पर कह लिजे तो यहाँ देखेंगे इसका एक diagram है और यहाँ कैसे अभी derive करना वो derive करके मैं दिखाऊंगा बहुत असानी से derivation हो जाएगा तो यहाँ द रखी और final image कहां पर बन गई दिखें D यहाँ से आप देख रहे हैं इस से में कितना magnification है वो निकाल लेते हैं तो इस से में जो magnification है वो M is equal to V upon U वाले relation से निकाला जा सकता है और magnification की value 1 plus D upon F आती है यह 1 plus D upon F कैसे आती है इसको हम derive करते हैं तो next slide आपको मैं इसका derivation देता ह यहाँ पर देखें derivation मैंने लिख भी दिया जिससे असानी से काम हो सके तो यहाँ पर हम देखें magnification को जो formula होता है वो M V upon U होता ही हम जानते ही है तो इसका V upon U लिख दिया अब यहाँ पर आप क्या देखें इस U को अगर हम lens formula से इस्तमाल करें 1 upon V minus 1 upon U is equal to 1 upon F तो 1 upon U की value क्य हो जाएगी 1 upon V minus 1 upon F और यहाँ पर देखें तो 1 upon U is equal to VF और F minus U इस तरीके से लिख सकते हैं या आप यहीं रोख दीजे इस value को यह जो value आई इस value को हम लोग 1 upon U की जगा put कर देंगे तो V into 1 upon U और 1 upon U की जगा आपने value डाल दी यहाँ क्या 1 upon V minus 1 upon F यहाँ से पूट की गई यहाँ से पूट की गई बहुत ही असानी से और यहाँ V से multiply कर दीजे तो यह आजाएगा V upon V यहाँ पर minus V upon F यह value देखें क्या बन गई 1 minus V upon F यह magnifying power आ गई अब हम जानते हैं जो V होता है least distant के लिए Okay, now according to our sign convention, now according to our sign convention, V is negative and is equal to D. तो अगर हम यहाँ पर V की जगा minus D put कर दें इस result में तो यह result हमारा क्या बन जाएगा? M is equal to 1, V की जगा minus D तो plus हो जाएगा 1 upon D upon F और यह देखिए आपका result आ गया hence proved. तो इस formula को हमको ध्यान लखना है कि जो magnification है in case of simple microscope when the final image is at D. उस समय magnification की value होगी 1 plus D by F. इस तरीके से इसको proof कर सकते हैं और दिमाग में रखिए, मैं हट जाता हूँ, इसको आप note कर लिजे, फिर हम लोग चलेंगे जब final image हमारी infinity पर बनेगी थप. चली, इसको आपने note कर लिया होगा, ऐसी मुझे उमीद है. अगली बात देखते हैं, जैसे हम लोग ने बात की थी, कि दो-दो case होने वाले हैं, deeper image बनेगी तो क्या, और finally आगे बनेगी तो क्या, मतलब infinity बनेगी तो क्या. तो simple microscope लिया, final image at infinity. तो यहाँ पर हम लोग जो magnifying power या magnification निकालते हैं, उसको बोलते हैं angular magnification. angular magnification का मतलब क्या होता है? यह इसका formula है angular magnification का theta i. theta i का मतलब है जो image है, वो हमारी आखों पर कितना angle बना रही है? theta i मतलब image. और theta object, तो यानि जो object है naked eye से जब देख रहे हैं, जो maximum angle बन सकता है, वो कहां बन सकता है? least distance of distinct vision में. क्योंकि उससे pass कर देंगे, तो angle तो बड़ा हो जाएगा, धुनला दिखेगा. तो clearly दिखे और maximum angle बने, वो कहां पर मिलेगा? जब कोई object हमारी आखों से d distance पर होगा. तो maximum angle and clear vision. तो उस समय हम theta naught की बात करते हैं, यानि theta by object. तो यहाँ इस case में हम लोग जब infinity पे बन रहा है, तो angular magnification की बात करेंगे, और angular magnification का यह formula हम इस्तेमाल करेंगे. यहाँ पर यह बाते मैंने लिख दी हैं, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं. अचा, क्योंकि यहाँ पर theta naught की बात करेंगे, theta naught काफी छोटा होगा, ऐसा समझ लें. तो 10 theta naught को लिखते हैं, h upon d, perpendicular upon base, और क्योंकि हमारा theta naught छोटा है, तो 10 theta को theta naught लिख सकते हैं, इसका भी इस्तेमाल हम कर पाएंगे. खेर, यह इसका answer आता है, m is equal to d upon f, यह क्या है, magnification of simple microscope, when final image is at infinity. यह value कैसे आई, इसकी चर्चा हम लोग करते हैं, इसका derivation मतलब. तो आईए देख लेते हैं, इसका derivation. तो यहाँ मैंने derivation के लिए photograph पहले से लगा रखी हैं, तो जैसा मैंने आपको पताया, कि जब आप किसी object को रखते हैं, जिसकी height h है, और d पर रखते हैं, जहाँ पर आपका maximum angle बनेगा, distinct vision पर. तो यहाँ पर value क्या लिख सकते हैं, 10 theta naught is equal to perpendicular upon base, और यह approximately equal कितना हो जाएगा, theta naught की, यह हम लोग ने भी देखा था. साथ में, अगर हम magnification के formula की बात करें, तो हम जानते है height of image, यह height of image है, upon height of object is equal to m, is equal to v upon u. We know that. We know that. यह formula हमको पहले से पता है, यह formula, इसका हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं, मैं रिखाल से यह इसको थोड़ा सा हटा दें, वरना काट रहा है उपर dash को. तो अब देखिए क्या करते हैं, हम यहाँ पर लेते हैं, कि जैसे माली जो कोई image बन रही है, जो theta eye angle हमारी आखो पर subtract कर रही है, तो वो height of image upon, बात करें, तो क्या रख सकते हो, minus view, perpendicular upon base, तो perpendicular height हो जाएगी height of image, और base क्या रहा, minus v, जो हमारी lens से कितनी दूरी पर वो image है, बहुत अच्छी बात है, अब यहाँ h' को उपर से निकाल के value रख देते हैं, देखिए, यहाँ पर अगर h' निकालोगे, तो s' को क्या लिख सकते हो, v upon u into h, यह देखिए, इसका इसका दिया s' हो गया, v upon u into h, तो यहाँ पर 1 upon minus v into h' को लिख दो, v upon u into h, उपर से, आप देखिए, v से v यहाँ हो गया, cancel जैसा आप देख पाए हैं, और यह result हमें क्या मिला, h upon minus u, और यह क्या चीज है, it is actually equal to theta, perpendicular upon base आ रहा है, और यह theta किसका है, यह तो height of object है, और यह height, यह distance of object from lens है, तो यह theta हमारा क्या हो गया, the angle यह क्या है, the angle, subtended by, subtended by the object, object when it, when, is at, when, is at, u is equal to minus f, अब यह u को minus of क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अगर यह f पर नहीं होगा, तो final image infinity पर नहीं बन पाएगा, आप बात को पकड़ पारे होंगे, कि अगर यह f पर नहीं हुआ, तो final image infinity पर नहीं बन पाएगा, चलिए उसकी बात देखते हैं, तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं उपर, और u की जगा minus f पुट कर देते हैं, तो यहाँ value हमारी क्या आ जाएगी, theta i, color को change कर लेना चाहिए, theta i is equal to h upon f, यह यहाँ से देख पाएगा, यह यहाँ से देख पाएगा, minus f डाला, तो h upon f आया, अब angular magnification क्या था हमारे पास, angular magnification था, theta i upon theta of object, तो theta i क्या रहा, theta i हमारा रहा, देख लेते हैं यहाँ पर, theta i यह निकाला है, h upon f, और theta of object की बात करें, तो object वाला theta हमारे पास, यह था h upon d, तो मैंने इसको लिख दिया, यहाँ पर h upon d, आप देखिए, h h cancel हो गया, value आगई d upon f, तो यहाँ से, यह formula हमें याद रखना है, d upon f, this is important, यह answer यह hence proved, आप कह सकते हैं, अब यहाँ पर यह जो magnification है, जैसा देख पा रहे हैं आप, पिछले वाले magnification से, एक कम है, पिछले वाला जो final image, d पर बन रही थी, उस समय magnification था, 1 plus d upon f, और यह है केवल d upon f, लेकिन एक magnification कम करकर, अगर हम relax आई से देख पाएं, काफी देर तक, तो यह समझोता बुरा नहीं है, वैसे चोयज आपकी रहती है, तो यहाँ पर यह ध्यान देने वाली बात है, कि magnification तो एक यूनिट से घटा, 1 plus d by f की जगा d by f हुआ, लेकिन comfortable weaving मिल गई, तो यह magnification आप जरूर नोट कर लिजे, simple microscope के लिए, जब final image infinity पर बन रही है, तब मैं इसको आपको ध्यान दिलवा देता हूँ, इसको नोट करें, फिर आगे की बात हम लोग करेंगे, तो यह यहाँ पर, जिससे कि आप इसको नोट कर पाएं, यह लिजे, इसको नोट कर लिजे, मैं हट गया हूँ, और next बात इसके आगे की करते हैं, यह आप बात बनी होगी, इसको थोड़ा ओपर ले जाते हैं, सारी बात आपके सामने हैं, अब यहाँ पर देख लेते हैं, कि uses of simple microscope क्या है, और कुछ खास बाते हैं, फिर compound की तरफ चलेंगे, जब compound की आवशक्ता भी हमको दिख जाएगी, तो यहाँ पर क्या है, uses of simple microscope, watchmakers and jewelers for magnified view of the parts of the watches and the fine jewelry work, जो लोग अपनी घड़ियां बनाते हैं, या jewelry का बहुत ही minute काम करते हैं, वहाँ पर क्या होता है बैटा, उनको simple microscope की आवशक्ता पड़ती है, तो simple microscope का इस्तिमाल करकर, वो कहानी अपनी कर लेते हैं, काम कर लेते हैं, दूसरा, in magnifying the printed letters in a book, बुक में अगर printed letters हैं छोटे हैं तो उसको बड़ा करके पढ़ना है, तो इसकी मदद से आप पढ़ सकते हैं, textures of fibers or threats of a cloth, यानि clothing हैं उसको minutely देना है, कि बाई कैसा texture है, इसके threats कैसे हैं, तो भी इसका इस्तिमाल किया जाता है, in engravings, आप जानते कहीं पर लिखा हुआ छोटे छोटे कुरेद कर, तो उसको भी पढ़ लेते हैं, details of stamps वेगरा, in science labs भी इसका इस्तिमाल खूब धडलले से होता है, तो ये इसके uses हैं simple microscope के, लेकिन ये इसका जो magnification है, वो normally 9 या 9 से कम ही रहता है, ये देखिए, a simple microscope as a limited maximum magnification, which is less than or equal to 9, for realistic focal lens, तो realistic focal lens के लिए, जो हम focal lens अचीव कर पाते हैं, उसके लिए 9 या 9 से कम रहता है, इसलिए बहुत बड़ा figure हमें अचीव नहीं होता है, by magnification अगर कोई 1 cm का object है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा 9 cm देख पाएंगे बड़ा करके इससे, तो हमें इतने से काम हमारा नहीं चलता, तो हमें चाहिए होता और magnification, तो उसके लिए हम compound microscope यूज करते हैं, compound microscope क्या है, एक lens की जगा, दो lens का इस्तमाल करते हैं, और अब तो आज के जमाने में multiple lenses इस्तमाल किये जाते हैं, अच्छी magnification के लिए और sharp image के लिए, तो यहाँ पर compound microscope की ज़रूरत महसूस इसलिए होई, तो कि simple microscope का magnification 9 से ज़्यादा नहीं बन पा रहा है, तो चलिए चलते हैं compound microscope के तरफ, और देखते हैं, वो कितना magnification दे पाता है, एक अच्छा compound microscope जो होता है, उसका magnification 1000 तक हो सकता है, एक centimeter की अगर image है, तो वो 1000 centimeter बड़ी देखी जा सकती है, with the help of compound microscope, तो यह रहा अब शुरुवात हुजाती है, आपकी compound microscope की, यहाँ पर देखिए, तो आप compound microscope से इतनी जादा magnification प्राप्त कर सकते हैं, चलिए कुछ बाते और देखते हैं, जैसा बाचीत हमाने लोग की हुई, कि जो compound microscope होता है, उसमें दो lenses होते हैं, तो एक जो lens होता है, एक को बोलते हैं objective, जो objective वाला lens है, वो object की तरफ रहता है, इसलिए objective बोलते हैं, जिसको देखना है, बई जिस चीज़ को आप देख रहे हैं, उसकी तरफ objective lens रहता है, और जहां से आप देख रहे हैं, आँखे जिसके पास होती हैं उसको आईपीस बोलते हैं तो दो लेंस हो गए आपजेक्टिव आपजेक्ट की तरफ आईपीस आँख की तरफ ये दो लेंसे इस्तमाल होते हैं compound microscope में दोनों लेंसे का focal length छोटा रखा जाता है ये पूछा जाता है आप से क्यों आगे मैंने शायद डाला भी है इसलिए कि दोनों का focal length छोटा रखने से आपको magnification जादा मिलता है और magnification को चाहिए तो हम लोग दोनों का focal length कम रखते हैं जिससे higher magnification हमको मिले और compound microscope की एक और बात होती है जिससे पहचानते हैं कि टेलिस्कोप है या microscope अगर केवल ये बताया जाए कि आई पीस या objective की इतनी इतनी focal length है वो ये लिखिए कि आई पीस की जो focal length होती है यानि इस वाले lens की वो objective वाले से थोड़ी सी बड़ी होती है और जब हम टेलिस्कोप देखेंगे तो उसका उल्टा मिलेगा इसकी focal length बड़ी मिलेगी खैर अभी देखेंगे थोड़ी दिर बात तो यहां हम लोग जो बात कर रहे हैं compound microscope में दोनों की focal length छोटी लेकिन focal length of IPS is more than focal length of objective lens ये इसकी विशेस्ता है compound microscope की तो ये बात आप यहां पर देख पाया होंगे कि objective और IPS दो तरह के lenses हो गए बेटा यहां और convex lens of very short focal length F0 and small aperture ये small aperture का lens होता है और F0 छोटा है it is position near the object to be magnified और IPS क्या है convex lens of comparatively larger focal length FE and the large aperture ये large aperture इसलिए होता है कि जब बही छोटा इसलिए रखते हैं कि हम microscope से देख रहे हैं तो यहां तो light हम लगा सकते हैं ना इस पर डाल सकते हैं object पर पर तो जो भी light डाले सारी इसके अंदर आ जाए यह पकड़ लेता है कोई दिक्कत नहीं इसके बाद जब इसके अंदर आई आखों के पास आ जाता है तो इसको large focal length रखते हैं कि सारी light हमें मिल जाए यहां पर कोई light जाए ना तो इसलिए इसका पर्चा थोड़ा बड़ा जिससे की जो light इसके अंदर आई है microscope के वो हमारी आखों तक मिले जिससे bright object हमको मिल सके यह इसकी कहानी है थोड़ा और समझते हैं अब आता magnification की बातचीत यहां भी magnification की चर्चा जब होगी तो image formation दो जगा होगा एक small deep capital D पर और दूसरा infinity पर तो आप समझ गए ना हर जगा image रखेंगे D और F पर और उसके लिए magnification की चर्चा करेंगे तो चलिए बात यहां करते है magnifying power of compound microscope final image at D तो final image अगर D पर है तो magnification कितना है तो वो magnification की value हाती है यहां देख रहे हैं अभी हम लोग इसको derive भी करने वाले हैं M is equal to V naught upon U naught 1 plus D upon Fe या एक formula और आजाता है M is equal to minus L upon F naught 1 plus D upon Fe और L को लिख देते है length of microscope tube और the distance between the two lessons approximately ठीक अब यह formula कहां से आए यह जरा देख लेते हैं हम लोग इसको derive करके तो मेरे खाल से यह शायद इसमें यह figure नहीं डाली है derivation की भूल गया हूं मैं तो मैं derivation यहीं कर देता हूं इसी figure का इस्तमाल करके तो चलिए यहाँ पर derivation के लिए बाते यहाँ मैं लिख देता हूं derivation कोई बड़ा नहीं बहुत ही अराम से derivation कर सकेंगे और derivation के लिए यहाँ देखिए हमें पता है कि जो magnification होता है final magnification वो होगा क्या यह जितना magnification कर रहा है MO magnification by objective lens into magnification of eye piece तो MO into ME लिखा जा सकता है final magnification के लिए कोई समस्या नहीं है अब हम बात करते हैं MO की MO क्या है magnification by objective lens तो इसको आप लिख सकते हो V naught upon U naught यह जो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर हमने एक image रखी है वो image आपकी objective lens के सामने है और इसका जो image बनता है इसका जो object है यह object का जो image बनेगा वो image यहाँ बन रहा है इसकी focal length के just समझ लिजे करीब में है तो इसको ऐसा रखते हैं हम लोग कि यह भी focal length के पास ही होता है पास होता है थोड़ा सा बाहर की तरफ पास में जिससे हमारी real image प्राप्ट हो जाए हमको और इसके बाद यह focal length के पास में रहता अंदर की तरफ जैसे इसकी यह inverted है तो यह भी inverted large image हमको मिल जाए इस तरह से इसकी working होती है तो यहाँ पर M0 क्या हो गया जितना यह V0 है image यहाँ बन रही है upon जहाँ पर यह object रखा है U0 यह हम लोग जानते हैं पहले से तो M is equal to V0 upon U0 अब जो final image है वो final image at D अब यह जो final image D पर बन रही है तो यह तो simple microscope की तरह काम कर रहा है ना पहले वाला formula तो पहले वाले के लिए जब image बनती थी D पर तो उस से में क्या formula लेते थे magnification का उस से में formula लेते थे हम लोग ME यानि magnification of IPs 1 plus D upon FE यह formula लेते थे तो यह इसका magnification आ गया तो final magnification क्या रहा बिटा M is equal to M naught into ME M naught की value यहां से डाल दो V naught upon U naught 1 plus D upon FE और यह हमारा देखिए एक formula बन गया जो हमें ध्यान रखता है यह पहला वाला formula है यह हो गया तो this is very important जब भी compound microscope हो और final image कहां बन रही हो least distinct of distinct vision पर तो उस से में M की value आएगी V naught upon U naught 1 plus D upon FE अब यहां पे कुछ approximation कर लेते हैं और उसकी वजह से हम second formula प्राप करते हैं तो क्या approximation करेंगे वो मैं यहाँ पर लिखता हूँ थोड़ा सा इसको ऊपर ले जाना पड़ेगा शायद वरना मैं लिख नहीं पाऊंगा दो चीज़ें यहाँ पर करेंगे हम लोग देखी क्या यहाँ पर लिखेंगे as the object as the object AB is placed कहां पर placed है close to close to focus F not of objective lens तो उस case में आप क्या कर सकते हैं U not को ले सकते हैं minus F not approximately कह देना चाहिए minus F not यह देखें क्या मतलब है यह जो आपका था object यह F not के पास में है तो इसको मने approximation से U not को minus F not लिख लिया अब दूसरी बात भी approximation में ले ले लेते हैं हो क्या also the image image क्या है a dash and b dash a dash b dash देखें यह image है अब यह image कहा है formed close to close to the eye lens eye lens whose focal length focal length is short तो यह काफी यह जो बन रहा है यह इसके focus के पास है focal length काफी कम है तो इसको हम लोग ignore करते हुए V not की जो approximate value है वो पूरी क्या ले लेते हैं L के बराबर L क्या है length of the tube दोनों lenses के बीच का distance तो L को क्या लिख सकते हो length of the of the microscope tube microscope tube या फिर थोड़ा इसको उपर करेंगे microscope tube or the distance between two lenses or the distance between two lenses तो यह देखिए एक approximation हम लोगों ने और कर दिया है इन दोनों की value यहां put कर देंगे हैं हम लोग तो इन दोनों की value अगर आप डालोगे इसकी इसमें और इसकी भी इसमें value अब हमारा M क्या बन जाएगा M not की बात अगर हम करें M not था V not upon U not और V not की value L लिख दी आपने और U not की value minus FO लिख दी और इस M not को यहां पर put कर दीज़े या V not U not की value यहां put कर दीज़े तो यहां पर value put करोगे तो M की value कितनी मिल जाएगी यहां डालने पर minus L upon F not 1 प्लस D upon F E और यह कप के लिए है final image add P यह आपका एक और उसी का थोड़ा approximation लेते हुए answer आ गया लेकिन ध्यान न कीएगा अगर आपको length of the tube की बाद exactly पूछी जाए तो VO के बाद जो बच्ची हुई distance है आपकी UE उसे फिर आप add करेंगे VO plus UE exact distance तो वही है tube length मतलब length of the tube तो VO plus UE लेकिन यह approximation के बाद आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं खेर इसको आप note कर लीजे यह derivation हो गया जब हमारा image बन रहा था final image था add deeper अब final image को infinity पे ले जाएंगे तब देखेंगे कितना magnification आ रहा है तो इसको मैं नीचे करता हूँ और इस derivation को आप note कर सकते हैं तो मैं थोड़ा सा और नीचे लाता हूँ यह देखें यहां तक आगया इसको आप note कर लीजे फिर मैं इसको उपर कर दूँगा जिससे पूरी बात आप note कर पाएं मेरे काल से आप कर पाएं होंगे इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाते हैं और यहां तक आप असानी से इसको note कर लें कि कैसे यह derivation करके यह result हमें achieve हुआ है तो खेर इसको आप note कर पाएं होंगे चलिए चलते हैं आगे एक कदम बढ़ाते हैं और अब यहां पर आप देखें तो final image infinity पर है अभी last वाली क्या थी final image d पर थी तो जब compound microscope में final image infinity पर होती है उस समय आपकी value होती mo into me यहनि minus l upon fo into d upon fe और length of the microscope tube or the distance between the two lenses l आपका वही है तो यहां पर इसको कैसे हम लोग derive करेंगे यह भी बात हम लोग देख लेते हैं मैंने derivation के लिए photo लगाई है या मुझे यहीं करना होगा मुझे यहीं करना होगा कोई दिक्कत की बात नहीं है मैंने कोशिस करता हूँ अलग से लगा दूँ जिसे और सफाई से बात की जा सके तो मैं derivation यहीं कर देता हूँ बहुती आसान सा derivation है हम लोग जान रहे थे कि जो m0 है उसकी value क्या थी l upon minus fo objective lens वाला जो l upon यहाँ पर देखा था था ना हम लोगों ने objective की बाद जो थी ये l upon minus fo भाई अभी finally मैं नहीं बनी objective lens ने अपना magnification दिया है तो m0 की value हो गई l upon minus fo और ip ने कहा किया है तो आप जानते हैं कि जो angular magnification है due to ip's m due to ip's simple microscope की तरह ये कहां पर बनाएगा infinity पर तो ये infinity पर बनाने वाला formula simple microscope का क्या था वेटा वो था me is equal to d upon fe तो total magnification क्या रहा दोनों को multiply कर दो तो total magnification mo into me तो दोनों का आपने multiply किया तो minus l upon fo into d upon fe बस ये proof हो गया देखिए पहुती छोटा proof था ये तो यहाँ पर ये आपका formula proof हो जाता है compound microscope से जब आपका final image कहां बन रहा हो infinity पर इन formula को याद रखना अवश्यक है जिससे फटा फट सवाल आप लगा पाएं तो मैं हटता हूँ कुछ बाते और इसको आप note कर लीजे एक minute फिर एक कदम आगे बढ़ाएंगे मेरे क्याल से आपने note कर लिया होगा आगे चलते हैं अब यहाँ पर एक बात और पुछी जाती है आपसे जो ध्यान रखिएगा कि clearly to achieve a large magnification of a small object the objective and eyes piece should have small focal length देखें दोनों की जो focal length होनी चाहिए compound microscope में वो focal length छोटी होनी चाहिए for greater magnification तो यह सवाल आपसे पूछते हैं question में कि हमारी compound microscope में दोनों की focal length छोटी होना जरूरी क्यों है तो इसका answer क्या है दोनों की focal length objective and eyes piece दोनों की focal length छोटी होना इसलिए जरूरी है तोकि वो greater magnification देता है यह देखिए formula FO यह पढ़े थे ना भी हम लोग यह देखिए FO FE आ गया अगर FO और FE दोनों का value कम कर देंगे तो हमें M की value क्या मिलेगी जादा इसलिए focal length objective और eye piece का कम से कम होना चाहिए अब आप यह सूच सकते हैं कि अगर कम से कम होना चाहिए तो इतनी जादा कम कर दें यह खूब magnification मिल जाए यह possible नहीं हो पाता है क्यों? क्योंकि normally जब आप किसी lens को बनाते हैं तो realistic figure में एक centimeter से कम का focal length achieve नहीं कर पाते हैं तो एक centimeter से कम का achieve नहीं कर पाएंगे तो वहाँ पर यह भज़ड पढ़ जाती है दिक्कत पढ़ जाती है और अगर आप ज़ादा कम करने की कोशिस में आएंगे तो कई defects भी आने लगते हैं clear image नहीं होती aberrations होते हैं जो defects कहलाते हैं चाहिए वो chromatic हो या जो भी defect हो उस वज़े से image की sharpness पर बहुत प्रभाव पढ़ता है तो आपको image दिख रही है बड़ी लेकिन धुंदली दिख रही है तो ऐसी image देखने से फायदा क्या है इसलिए certain limit के बाद हम FO FE को कम नहीं कर सकते क्योंकि image में blurring या defects आने शुरू हो जाएंगे जैसे आप इस बातों को पकड़ पाएं होंगे ये बात कुछ example के case में कही है NCRT में ही बुला है with an objective with FO अगर हमारा FO का objective lens है 1 cm का और IPS का है 2 cm का और tube length अगर 20 है तो उससे magnification हम 500 achieve कर लेते हैं दिख रहा है ना आपको अब आप सुचें FO FE और कम कर लें वो संभव नहीं हो पाता various other factors such as illumination of object मतलब कितना चमकदार image बन रहा है contribute to the equality and visibility of the image ये contribute करता है कि image की quality कैसी है और उसकी visibility कैसी है in modern microscope हम लोग क्या करते हैं multi components lenses कई सारे lenses यूज करने लगे हैं जिससे magnification हमको जादा मिले और clear vision मिले या clear imaging मिले sharp image मिले, brighter image मिले आजकल ये होने लगा है तो ये इस तरीके से compound microscope की बात हो जाती है आगे कुछ सवाल लगाते हैं फिर हम telescope पे चलने वाले हैं तो आईए कुछ सवालों की तरफ अपना रुख कर लेते हैं देखें पहला जो question है वेटा वो तो आपको diagram बनाने वाला question है या आप कर लेंगे draw a ray diagram आप हमेशा ध्यान न किएगा कि ये बहुत important question होता है आपके लगबग हर बार कोई न कोई compound microscope या टेलिस्कोप या reflecting type टेलिस्कोप का figure आपसे पूछ लेते हैं तो और इसका figure आप तभी examination में बना पाएंगे जब घर पर इसकी 2-3 बार आप practice करेंगे वरना ray भीडेंगे ही नहीं ठीक तरीके से तो आप catch नहीं पाएंगे ray बिना practice के तो 2-3 बार घर पर इनके जो diagram है 4-5 उनकी practice आप कर लें जो मैं बता भी रहूँ diagram उसको देख के practice कर लीजे जिससे examination में बड़ी सहूलिय से इसको बना सके exam में पूछा बहुत जाता है ray diagram या तो वो compound microscope का पूछेगा या टेलिस्कोप का पूछेगा या फिर आपका reflecting टाइप टेलिस्कोप का पूछ लेगा खेर ये बात आप समझ के होंगे हम लोग अभी ये numerical करने वाले है इनने compound microscope and object is placed distance of 1.5 cm तो यहाँ पर u ये objective की कहानी है तो uo की value हो गई minus 1.5 cm आगे दिखते हैं क्या figure हमारे पास है from the objective of the focal length ये focal length objective का है तो objective का focal length हमारे पास क्या आया 1.25 cm convex है plus हो जाएगा from the objective focal length इस वनिवदा ip से focal length 5 cm जो ip से इसका focal length plus 5 cm है and the final image is formed at the near point near point का मतलब है d पर बन रहा है तो v e की value क्या ले लेंगे हम लोग d ले लीजे ठीक है फिर क्या बोलता है find the magnifying power of the microscope m निकालना है तो जब भी d compound microscope में ये देखे compound microscope था जब भी आपका final image बनता है d पर तो formula क्या इस्तिमाल करते हैं आपको याद होगा अभी हम लोग ने किया है f is equal to v o upon u o 1 plus d upon f e इस formula को हमें इस्तिमाल करना है क्या-क्या चीज़ हमारे पास है d पता है f e पता है v o नहीं पता है u o भी पता है v o निकाल लेते हैं lens वाले formula से तो lens वाला formula इस्तिमाल किया 1 upon v o minus 1 upon u o is equal to 1 upon f o 1 upon v o निकालना है u o की value कितनी है 1 upon 1.25 तो यहाँ पर अगर आप आगे लिके जाएं तो देखिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ 1 upon v o is equal to 1 upon 1.25 minus plus हो जाएगा minus 1 upon 1.5 अब आप इसको solve कर सकते हैं point point हटा के अपना इसाब बना के जैसे कि यह value हो जाएगी 100 upon 125 और 10 upon 15 तो इसको लिख सकते हो 25 से काटो तो 4 और 5 आगया यह 2 और 3 आगया तो 4 upon 5 minus 2 upon 3 LCM 15 आजाएगा 5 3 जब 15 तो यह 12 आगया और 3 5 जब 15 तो यह 10 आगया this is 2 upon 15 तो यहाँ आपको VO मिल जाएगा कितना बिटा पलट दीजे 15 upon 2 यानि 7.5 सेंटीमीटर तो यह आप VO निकाल लिए हैं इसी को फॉर्मूले को यहाँ पुट कर देना कोई गलत बात नहीं है तो हम लोग यहाँ पर इसका इस्तिमाल करते हैं VO को लिख देते हैं 7.5 और UO जो हमारा कितना था डेल सेंटीमीटर है ना डेल सेंटीमीटर तो 1.5 पुट कर दिया 1 प्लस दी का मतलब 25 अपॉन एफी और एफी हमारा कितना है 5 सेंटीमीटर तो यह 15 पच्छे पच्छत्तर पेरे काल से बिलकुल ठीक है और यह आजाएगा 5 प्लस एक 6 तो यह वैलू कितनी आ गई? मैंगनिफिकेशन 30 यह आपका मैंगनिफिकेशन 30 आ गया कई किताब में इसमें इसका अंसर 60 निकाले हुए हैं जो की उचित नहीं है L लेके नहीं करना यहाँ पर वियो अपॉन यू से अराब से आप कर सकते हैं 30 is the correct answer किसी किताब में अगर 60 आपको दिख रहा है तो वो प्रॉपर नहीं लगता मुझे 30 is the correct answer जो जिस मैतड से मैंने किया बिल्कुल ठीक है और किताब के according है तो आप इसको नोट कर सकते हैं और फिर हम लोग अगला सवाल भी बनाएंगे तो ये मैं नीचे थोड़ा लाता हूँ जिससे पूरा सवाल आपको दिख सके ये आप नोट कर लीजे मेरे खाल से आप नोट कर पा रहे होंगे इसको थोड़ा उपर करना चाहिए आई गया था विसे ठीक है ये सवाल आप कर पाए अगला सवाल बनाते है जो की बहुत आसान सा है इस कुश्चन पर आते हैं देखिए और इसमें बोला है ड्रॉदार लेबेड ये देखिए मैंने कहा नहीं हमेशा पूछा जाता है ये 22 का सवाल है और वो शायद 2023 का सवाल है तो 23 के बाद 22 की बाद करते हैं और यहां भी रे डियाग्राम पूछा है तो ये रे डियाग्राम आप जरूर वेरी इंपोर्टेंट है इसको आप तयार करके रखिए अगला दिखते हैं जो की बहुत सरल इसके साथ लगे होते हैं अक्सर तो लिखाए यहां पर जो वेलू दियाए यू की वेलू दियाए माइनस 3 सेंटिमीटर और फ दियाए फोकल लेंद 4 सेंटिमीटर ठीक तो पोजिशन अफ दिए इमेज बहुती सरल सवाल हो गया 1 अपॉण V माइनस 1 अपॉण U इस एकल टो 1 अपॉण F वेलू 1 अपॉण V पता करनी है U किया जाएगा 1 अपॉण 3 F हो जाएगा 1 अपॉण 4 1 अपॉण V 1 अपॉण 4 माइनस 1 अपॉण 3 12 और यह 3 माइनस 4 तो V की वेलू कितनी आ गई यहां से माइनस 12 सेंटिमीटर यह पहले वाले का अंसर आ गया आपका दूसरी चीज़ इननों पूछिए Magnification Linear Magnification तो यह पहला पार्ट था दूसरे पार्ट की चर्चा यहां करें तो Linear Magnification क्या होगा M is equal to V upon U तो V कितना है? माइनस 12 और बेटा U कितना है? माइनस 3 तो इसको cancel किया तो 4 अंसर आ गया M का unit नहीं होता केवल number होता है तो M की value 4 आ गया इस तरह से इसको कर सकते हैं इसको note कीजे अगला भी सवाल देखेंगे तो देखेंगे बहुत सरल सवाल था वेरी इजी और आराम से इसको आप कर पाएंगे चलिए next question की तरफ बढ़ते हैं अगले question को देखते हैं बटा यहां लिखा define the magnifying power of a compound microscope when the final image formed at infinity तो इसका answer आप जानते हैं क्या हो जाएगा जो हम लोग ने देखा था M की value minus तो यह बताता है inverted है की real है की virtual है चाहे तो लिख दे L upon FO and D upon FE यह देखिए यह इसका formula इन्होंने formula ही पूछ लिया ताकि final image अगर infinity पे बन रहा है तो उसका magnification कितना होगा बढ़ियां आगे why must both the objective and eye piece of compound microscope short focal lens यह देखिए मैंने कहा था नहीं बहुत पुछा जाता है कि compound microscope का value आप एक तो formula यह लिखा है दूसरा हम लिखें अगर तो L upon FO 1 plus D upon FE यह कपका formula है जब D पर बन रहा हो image दोनों में FO FE हमारा नीचे आ रहा है तो if FO and FE are small then we get we get more magnification यह large magnification इसलिए हमको यह छोटा चाहिए होता है FO FE कि large magnification हम achieve कर सकें और इससे M की value हमें मिल जाती है काफी high और इसलिए हम ऐसा करते हैं तो इसको भी आप note करें अगला सवाल और बनाते हैं देखिए बिल्कुल आप शांती से देखते जाएंगे सारे सवाल आपके guarantee है कि सही होते चले जाएंगे अगली बात देखते हैं बेटा हम लोग ये भी numerical है 2020 का अप्टिकल इंस्ट्रुमेंट यूजेज एन objective lens of power 100D and an eye piece of power 40D the final image is formed at infinity when the tube length of the instrument is kept at 20 cm tube length दिया है 20 cm identify the optical instrument देखिए optical instrument हम कैसे पता करेंगे क्योंकि यह यहाँ पर objective और eye piece की बात की तो simple microscope तो होगा नहीं अब यह compound क्योंकि उसमें एक ही lens होता है compound microscope या telescope के बीज का tie है तो कैसे पता करते हैं इसकी focal length दिखा लो हम लोग पहले focal length निकालते हैं तो power दे रखी है पहले वाले की 100 diopter तो अगर objective की power 100 diopter है तो इससे आप FO निकलो आप जानते हैं न फर्मूला P naught is equal to 1 upon F naught तो इसको 1 upon 100 diopter रख देंगे तो इससे value कितनी आ जाएगी? मीटर में आ जाएगी point 01 meter या centimeter में बोलें तो 1 centimeter agreed हैं आप eye piece की बात करते हैं eye piece का 40 diopter दे रखा है तो हम यह जानते हैं यहाँ पर मैंने उल्टा अभी नहीं करना चाहिए focal length 100 d सही रखा है तो दुरुस्त तो रखा है piece को to 1 upon F उल्टा लिग लग रहा है 1 upon F O है यह और इसकी value दे रखी है आपको 100 तो यहाँ से F O की value आ जाएगी 1 upon 100 this is 0.01 meter या 1 centimeter ठीक है यह इस तरीके से यहाँ पर P E की बात करें तो 1 upon F E कर दीजे इससे क्या आया इसकी value दे रखी थी कितनी 40 diopter यहाँ से F E की value कितनी होगी 1 upon 40 और centimeter में बात करें तो धाई सेंटी मीटर आ जाएगा आप बाकी काट सकते हैं 100 upon वगेरा वगेरा करके धाई सेंटी मीटर अब इन दोनों से क्या आप देख पाए कि इन दिस केज जो हमारा F O है इसकी value छोटी है F E से यह था हमारा 1 centimeter और F E है हमारा 2 centimeter अब यह मैंने आपको बताया था कि यह किस में होता है यह compound microscope में होता है इसका उल्टा होता है टेलिस्कोप में तो यह क्या है बेटा compound microscope compound microscope यह बात जरूर identification के लिए दिमार्ट में रखिएगा कि अगर IPS का focal length बड़ा हो जाए objective से तो यह बन जाता है क्या compound microscope में ऐसा करते है टेलिस्कोप में क्या करते है हम लोग objective का focal length जादा रखते है वो भी मैंने लिखा जिसे confusion ना हो तो हम पहचान पाए कि यह क्या है बेटा compound microscope यह part जहां तक A था अच्छा question था यह good question और B की बात करते है angular magnification तो M की value क्या जाएगी यहाँ पर L upon minus plus छोड़ सकते हैं तो यही बताता real यह virtual है L upon F naught D upon F E और tube length बोली है 20 F O था यहाँ पर F O चलो कितना है F O F O 1 upon 100 दिख रहा है अगर आप centimeter में रखें तो 1 रख सकते हैं और 20 centimeter L की value 20 centimeter रखी इसलिए और D का क्या है 25 centimeter F E कितनी है F E महां से ड़ाई है सब centimeter में रखा है इसको 10 आ जाएगा 200 आ जाएगा 200 is your answer यह एक अच्छा सवाल था good question है very important में लिख देता हूँ अगर किसी बच्चे ने ध्यान नहीं दिया होगा तो शायद पहचानने में मुश्किल खा जाएगा तो आप इसको note कर लीजे अगली बात करते हैं और हम लोग अब शुरू करते हैं telescope तो यह compound microscope simple microscope हो गया आज आते हैं अब हम लोग टेलिस्कोप के ऊपर देखते हैं telescope क्या है तो यहाँ पर देखिए it is the device which helps us to see the distant objects clearly जो दूर के object हैं उनको clearly देखते हैं microscope में कहता जो pass के object हैं उनको बड़ा देखते हैं newspaper में अच्छर चपा है simple microscope और compound में भी pass में चीज़े रखें उनको बड़ा कर रहे हैं अब दूर की चीज़ को हमको अगर बड़ा करना है तो उसको बोलेंगे apparatus को यह device को telescope यह telescope दो प्रकार के होते हैं broadly to एक केटगरी यह है refracting telescope दूसरी है reflecting telescope यह भी थोड़ा अंदाजा लेंगे जो refracting telescope होता है उसमें भी दो केटगरीज होती है वो भी यहाँ देखिए mention है these make use of lenses to view distant object it has two types पहली एक होती astronomical telescope जो हम चांद तारे देखते हैं जिससे अंतरिक्ष की यह चांद तारे देख रहे हैं वो astronomical telescope होते हैं तो which is used to see heavenly objects heavenly objects को देखने के लिए like sun, moon, star, planets और दूसरे होते हैं terrestrial telescope यानि हम जमीन पर ही पहार देख रहे हैं या बहुत दूर की चीज़ देख रहे हैं जमीन से जमीन पर ही देख रहे हैं लेकिन दूर से देख रहे हैं तो वो terrestrial telescope होते हैं used to see distance objects on the surface of the earth यानि हम surface पर ही अर्थ की surface पर ही दूर की चीज़ पहार देख रहे हैं या जैसे की binoculars होते हैं आर्मी वाले हैं वो देखते हैं कोई दुश्मन तो अटाक नहीं कर रहा वगएरा वो terrestrial telescope हो जाएंगे फिर हम लोग पढ़ेंगे reflecting telescope इसकी भी चर्चा हम लोग करेंगे जो हमारे में कभी-कभी diagram बनाने को आता है these make use of converging mirrors to view the distant object for example Newtonian Cassigrain telescope इसका फायदे क्या है reflecting type के उपर वो भी पढ़ेंगे reflecting के तो बड़े अच्छे फायदे हैं वो भी देख लेंगे तो शुरू करते हैं हम लोग astronomical telescope से तो देखिए यहाँ पर मैंने चीज़े mention कर दी थी FO बड़ा होता है FE से telescope में और compound microscope में FO जो होता है वो छोटा होता है FE से यह पहचानने में बहुत मदद करता है और यह slide इसलिए भी important है कि आपका बहुत famous questions के यह जवाब देती है वो question क्या बनता है जवाब क्या होगा यह हम बता देते हैं आपको तो यहाँ पर देखिए लिखा है It is consist of two converging lens यहाँ पर देखिए दो converging lens है यह objective object के तरफ यह IPs आपकी arc की तरफ coaxially mount कर देते हैं यह coaxially मतलब दोनों का जो axis है वो एक हिजाब पर रहता और इन दोनों को slide कर सकते हैं अच्छी focusing के लिए अब आपसे पूछा क्या जाता है कि telescope के अंदर objective which is convex lens of large focal length and much larger aperture यह पूछते हैं कि telescope में जो objective lens है उसका large focal length क्यों रखते हैं और बड़ा aperture क्यों रखते हैं और भी second वाला पूछेंगे समझ पा रहे हैं यह हमारा objective मतलब इसका यह large aperture मतलब बड़ा lens ले रहे हैं और focal lens भी ज़ादा रख रहे हैं क्यों? इसलिए यह क्योंकि हम जब astronomical में तो चांद तारों का study कर रहे हैं न वहां से आने वाली light काफी कम होती है पर इतने दूर का देख रहे हैं कितना चमक रातारा मालूम नहीं और आपके पास तो बहुत कम light पहुची इसलिए इसको बड़ा aperture करते हैं जिसे हमें ज़्यादा से ज़्यादा light हम gather कर सकें ज़्यादा light fall करेगी तो हम उसको थोड़ा brighter देख पाएंगे और light अगर कम आएगी टेलिस्कोप के अंदर तो हम उसको कैसे बहुती बहुती अंधेरा टाइप दिखेगा brighter image नहीं बनेगी इसलिए aperture इसका बड़ा रखते हैं जिसे light को ज़्यादा gather कर सके focal length क्यों बड़ी होती है focal length इसलिए इसकी बड़ी रखते है जिससे large magnification मिले ये पूरी बाते मैंने तीन sentences में यहाँ आपके लिए लिख दी हैं आप पढ़ लीजेगा अब दूसरी बात करते हैं eye piece यानि इसके लिए aperture को हम इसके छोटा रखते हैं small focal length small aperture तो small focal length और small aperture क्यों पहले aperture कि जो भी light यहाँ मिली है वो अगर इसको हम बड़ा कर देंगे देखेंगे एक दरफ से तो ऐसा हो सकता कि आखों से ना निकल के बाजू से light निकल जाए फिर हमें क्या फाइदा हमें तो दिखाई तभी पड़ेगा जब आखों के अंदर light जाए हमारी आखों आखे तो भगवान ने एक दी रखी हैं तरीके से जितनी बड़ी दी हैं तो हम लोग कोशिस करते हैं इस lens को छोटा aperture करने का कि सारा जो light आया वो converge हो जाए और अधिक से अधिक हमारी आखों से पास हो अधिक से अधिक आखों से पास होगा तो brighter image formation होगा इस वज़े से इसका aperture हम छोटा रखते हैं कि जो भी light इसने खैची है सब इसी के अंदर से चली जाए और हम देख पाएं और focal length छोटी क्यों रखते हैं for large magnification इसकी spelling गड़बड है लगता है तो greater magnification की बात कर लेंगे इसलिए greater magnification और बाती बाते आप समझ गए हैं तो ये बड़ा important famous question है बहुत बार पूछा जाता है तो very important मुझे लिख देना चाहिए यहाँ कहीं very important slide आप देजिएगा आपके exam में टपक पड़ेगा यह बहुत बता रहा हूँ अपना paper देखिए ऐसा ही सवाता है चलिए अब चलते हैं अगला कदम बढ़ाते हैं इसके magnifications की तरफ चलिए देख लेते हैं अगें इसका जब magnification देखेंगे तो दो जगा magnification देखेंगे बिटा एक तो magnification हम देखेंगे जब final image capital D पर बन रही है और एक हम देखेंगे जब final image infinity पर बन रही है चलिए तो magnifying power of astronomical telescope जिसकी चर्चा यहाँ पर है और इसकी working समझे तो यह कोई क्योंकि object तो infinity पर ही रहने वाला है object हमारा infinity पर है वहाँ पर आपकी यहाँ पर race पढ़ी race पढ़ने के बाद वो converge हो जाती है और converge होके एक real image बनाती है फिर हम यहाँ पर IPS रखते हैं जो उसका हम बड़ा image देख पाते हैं इस तरह से इसका magnification हम achieve करते हैं तो M की value कितनी है इसकी तरफ चलते हैं हम लोग तो final image is formed at the least distance of distinct vision तो least distance of distinct vision की तरफ इसको लेके चलते हैं अब यह इसकी बात लिखी है angular magnification देखेंगे तो यहाँ पर magnifying power को define किया है और उसकी बात क्या define किये कि the magnifying power of a telescope is defined as the ratio of the angle subtended by at the eye by the final image formed at the least distance of distinct vision पहले डीपर बन रहा है न तो यह जो image हमारी आखो पर जितना angle बना रही है बीटा तो M की value क्या लेंगे यहाँ पर जैसे आपने लिखा बीटा upon to the angle subtended at the eye by the object at infinity when see directly और जब हम directly देखते हैं उस object को तो उस समय angle क्या हो रहा होता है हमारा alpha directly जब हम देखेंगे किसी angle को देखें यह alpha बन रहा है तो this angle is alpha infinity से जो हमारी बिना lenses के directly लिखा है ना तो लिखा है यहाँ पर कि subtended at the eye by the object at infinity यहाँ आपजेक्ट infinity पर है हम directly देख रहे हैं तो जितना angle बना रहा है वो यह angular magnification achieve हो जाएगा इसी से यह value हम निकालने वाले हैं मेरे खाल से मैंने यहाँ पर photo लगाई है derivation वाली तो मैं उसकी मदद से आपको derive करके दिखाता हूँ आइए चलते हैं तो यह रहा derivation का हिसाब किताब चलिए मैं derive करके दिखाता हूँ आपको तो पहले यहाँ पर देखिए यहीं से लिखना शुरू करता हूँ जो angle से वो notify कर देता हूँ जैसे alpha angle ले ले लेता हूँ तो alpha angle क्या है a dash, b dash a dash, o, b dash angle a dash o, b dash यह angle कितना है बेटा alpha अब यह क्योंकि जो object है वो जो angle इस lens पर बना रहा है यह तो बहुत दूर है ना infinity पर वहीं हम समझ लेते हैं कि लेंस ना होता तो हमारी आँखों पर बनाता इस tube length कितनी बड़ी हो जाए कि वहाँ तो इतना आसमान में है वो तो जो वो angle बना रहा है alpha इस lens पर यह lens ना होता हम खड़े होते तो हम पर भी alpha बनाता तो यह angle हमने ले लिया क्या जब हम directly देख रहे हैं उस object को फिर बात करते हैं इसमें image यह जो image final d पर बन नहीं थी यह angle बना रही बीटा तो यह value क्या हो गई a double dash b double dash और यह रहा आपका e तो angle a double dash e b double dash इसकी value क्या हो गई बीटा जो हमारा image angle बना रहा है यह image बना रहा जो add deeper था और यह c directly की बात है आप यहाँ पर यह देख पाएंगे magnifying power जो हमने define की थी अभी वो m की value बेटा क्या लिखोगे beta upon alpha क्योंकि यह angles काफी छोटे होते हैं तो इनको हम लिख सकते हैं 10 beta upon 10 alpha यहाँ लिख दीजे चुकि alpha and beta are small angles तो यह small angles है तो ऐसे अब यह 10 beta alpha इस triangle में बना लिजे आप तो 10 beta को क्या लिख सकते हो a dash b dash upon b dash e और 10 alpha क्या आ जाएगा a dash b dash upon ob dash एक बार देख लिजे 10 beta क्या है तो 10 beta है इसको लिख सकते हो a dash b dash और यह रहा b dash e perpendicular upon base 10 alpha की बात कर जाएग यह angle तो a dash b dash और यह रहा कितना ob dash बढ़िया अब यहाँ पर a dash b dash a dash b dash कट गया यह value आ गई ob dash upon b dash e यह value आ गई अब यहाँ पर हम कुछ sign convention के हिसाब से values रख देंगे कोई दिक्कत की बात थोड़ी है यहाँ पर आ जाएए और हम पकड़तें ob dash ob dash क्या हो गया ob dash हो गया plus fo यह देखिए o से लेकर यह रहा b dash तो यह तो infinite से है focus पे बनेगा इसके तो that is focal length positive focal length ठीक तो ob dash बराबर plus fo और b dash e क्या आ जाएगा यह b dash e की बात कर रहे हैं that is minus ue जो इसके लिए इसके लिए जो बात कर रहे हैं हम लोग b dash e यह distance this is ue minus sign के साथ यह दोनों values यहाँ पर हम डाल सकते हैं इन दोनों value को यहाँ डाल दीचे तो यह value क्या बन जाएगी minus fo upon ue यह क्या हो गया which is m m वहाँ लिखा था एक बार m है चलिए इत्ते ही लिख देता हूं यहाँ से क्या मिला m बराबर minus fo upon ue देखें यह magnification हमारे पास basically आ गया है लेकिन दिक्कत क्या है कि ue हम बार बार कैसे ना पेंगे अंदर है ना ue तो तो हम यह चाहते हैं ue को किसी और किसी और figure से replace करते हैं जो अंदर की नपाहीं न करना पड़े ue तो tube के अंदर है ना telescope के अंदर तो इसके लिए हम क्या करते हैं फार्मूला लगाते हैं for the eye piece lens formula for the eye piece using lens formula lens formula lens formula इसका इस्तमाल कर लेते हैं तो इसके लिए value क्या बन जाएगी u बराबर minus ue और v बराबर minus d यह value यहाँ बन गई अब one upon v one upon u और one upon f यह जो lens formula होता है अब इसको तोड़ा ऊपर कर लेते हैं जैसे value इसमें रखते बने और इसी formula में apply कर दिया क्या apply किया v की जगा one upon minus d minus minus ue is equal to one upon f e तो one upon ue क्या आ गया बेटा यहाँ one upon f e plus one upon d और यहाँ से value निकाल सकते हो आप common ले लो LCM LCM लेके तो one upon f e common ले लिया और यहाँ value आ जाएगी one plus f e upon d यह देखिए हमने one upon ue निकाल दिया इस value की यहाँ रख देंगे यह values known रहती हैं हमको तो what we will do we will put this value to this formula और अब यह formula हमारे लिए अब क्या बन जाएगा देखिए यह value put करने के बाद m की value क्या आ जाएगी m हो गया minus f o और one upon ue की value हो तो f e नीचे आ गया और यह हो गया one plus f e upon d और यह देखिए हमारे पास hence proved वाला चक्कर हो गया मतलब minus f o upon f e one plus f e upon d और यहाँ पर जो f o की value रखते हैं हम लोग वो बड़ी रखते हैं f o is quite larger than f e for large magnification for large magnification तभी हमें ज्यादा magnification मिलेगा तो जो बात वहाँ आ रही थी न क्यों होता इस formula से दिख रहा है कि f o की value f e से काफी बड़ी रखोगे तो large magnification मिलेगा और यह formula किसके लिए valid है जब final image at d की बात जब हमने infinity पे बनाएंगे तो बलग बात तो astronomical telescope के लिए formula आपको याद होना चीए minus f o upon f e 1 plus f e upon d मैं हट जाता हूँ उसके एक बाद derivation दिखाता हूँ इनकी भी practice कर लिजेगा तभी आप असानी से बना पाएंगे और गलती से बच पाएंगे ठीक तो इसको मैं नीचे लेके आता हूँ यह देखिए इसको आप note कर लिजे फिर हम लोग बात करेंगे कि जो astronomical telescope का infinite पर जो image बनता है उसकी value क्या आने वाली है ठीक तो इसको मैं थोड़ा उपर करता हूँ बेटा यहां रोखता हूँ यह दीजिए इसको note कर लिजे मेरे कहल से आप इसको note कर पाएं होंगे चलिए एक किदम और आगे बढ़ाते हैं यहां पहुच गए देखिए और अगली जो बात है वो इसी को लेकर है कि magnifying power of astronomical telescope final image कहां है infinity पर पिछले वाली case में क्या था final image बी पर थी अब हम final image कहां बना रहे हैं इंफिनिटी पर तो वही सारी बातें जो लिखी हुई है कि the magnifying power of a telescope is defined as the ratio of the angle यह angular magnification लेता है substandard at the eye by the final image at seen through the telescope to the जो final image देख रहे हैं यानि beta upon alpha यही वाली बात लिखी है आप इसको पढ़ लीजेगा कोई दिक्कत नहीं इसकी value आती है m is equal to minus fo upon fe और length of the telescope यानि इसकी जो telescope की length है वो होता है fo plus fe क्योंकि इसका infinity वाला इसके focal length पर बनेगा इसकी focal length पर इसका भी focal length इसका focal length दोनों same जगा आ जाएगा जिससे focal length पर बनेगा तब ही infinity पर बना पाएगा तो fo plus fe तब हमारा length of the tube होता है तो इसका भी इस्तमाल आपसे कई जगा कराए जाता है numerical में खैर इसको आप समझ पाए होंगे देखते हैं इसका derivation कैसे आता है बहुत ही आसान है या जैसे किया था तो angle a dash o b dash ये value alpha हो गई a dash b dash o या a dash o dash b dash this is alpha इसी तरीके से angle की बात की जाए a dash e b dash is equal to beta ये रही a dash e b dash this is beta magnifying power का मतलब क्या है beta upon alpha जैसे पीछे किया था approximately equal to 10 beta upon 10 alpha जब alpha बीटा छोटे हों ये alpha बीटा r is small ठीके अब यहाँ पर 10 beta की बात लिखिए तो a dash b dash upon b e 10 alpha की बात लिखिए तो a dash b dash upon o b dash एक बाद फिर से समझ लेते हैं 10 beta की बात कर रहा है तो beta का मतलब हो गया perpendicular a dash b dash upon b dash e वही लिखा है alpha की बात करेंगे तो perpendicular a dash b dash and o b dash ये दोनों value देखिए कट गई और यहाँ पे value क्या आ गई o b dash upon b e अब यहाँ आमने पीछे देखा था यही रहने देते हैं o b dash की value क्या है plus f o और b e की value क्या है वेटा b e minus f e o b dash आप जान रहे हैं o b dash यह f o हो गई और यह दूसरी जो हमारी बात रही b dash e यह कितनी है minus f e अब magnification की value रख दीजें दोनों की value यहाँ यह value क्या बन गई आपकी f o minus f o upon f e तो m की value क्या आजाएगी minus f o upon f e दोनों values हमको जब हम बनाते हैं telescope तो f o f e पता होता है बस f o f e की value रखिए और answer हमारे हाथ में आ गया तो यह बहुत चोटा सा derivation था इन derivations की practice इसके diagram की practice आप जरूर कीजेगा तभी examination में आप बहतर कर पाएंगे वरना attack जाएंगे खेर इसको note कर लीजे अगली बात करते हैं मेरे कहल से आप note कर पाएंगे चलिए अगले कदम पे चलते हैं और यह एक numerical है 2023 का है देखिए एकदम नया numerical अब यहाँ पर देखिए लिए का draw a ray diagram हम ने कहा ना कि आप ray diagram वाली the magnifying power of a astronomical telescope in normal adjustment normal adjustment का मतलब है infinity पे बन रहा है is 2.9 तो m की value दे रखिए कितनी 2.9 and the objective and the ips are separated by a distance of 150 centimeter यहनी tube length कितनी हो गई 500 centimeter find the focal length of the two lenses तो देखिए हम जानते हैं L की value जो होती है वो FO plus FE होती है जिसकी value 150 दे रखिए 150 centimeter दे रखिए और हमने लिखा यहाँ पर FE और M का यूज यह जो M होता है M की value होती है FO upon FE which is equal to 2.9 तो यहाँ अगर मैं बात करूँ FO की तो 2.9 FE लिखा जा सकता है और इसका इस्तेमाल यहाँ पर हम डालेंगे तो FE की जगा लिखेंगे 2.9 FO की जगा मैं पहले FO की जगा mention कर देता हूँ 2.9 FE प्लस FE यह बराबर 150 है तो यह 3.9 FE आ गया जो 150 के बराबर है तो FE कितना आ गया यहां से 38.5 यह FE की वैलू हो गई इसी तरह आप FO निकालोगे तो FO की वैलू कितनी हो जाएगी 150 माइनस FE तो 150 माइनस 38.5 तो देलसो में 38.5 बटा दीजे 111.5 सेंटीमेटर यह देखिए आपका अंसर है इस तरह से सवाल कर सकते हैं बड़े अराम से तो इसको आप नोट कर लीजे अगला सवाल numerical बनाते हैं तो मेरे खाल से यह आप नोट कर पाए होंगे चलते हैं एक numerical all लेते हैं जिससे आपके दिमाग में आ जाए वही है कि रे डायग्राम हमको 4-5 जो इनके डायग्राम से उनकी अच्छे से प्रेक्टिस कर लेनी है तभी आपको बढ़िया काम बनेगा अब दूसरा एक numerical है देखते हैं कहा लिखा हुआ है एक टेलिस्कोप कंसिस्ट अफ अफ अबजेक्टि की फोकल लेंथ है इव दा इमेज इस फॉर्मड एट इन्फिनिटी नॉर्मल एज़ेस्ट्मेंट है कमफर्टेबल आई इन्फिनिटी पे बन रहा है देन केल्कुलेट दे लेंथ आफ दी ट्यूब यह तो बहुत ही सरल है क्यों को कि लेंथ आफ ट्यूब क्या होता है लेंथ आफ ट्यूब जब इन्फिनिटी पे बने यानि एल बराबर फो प्लस फी यह वैलू कितनी हो गई वन फिफ्टी प्लस सिक्स यानि वन फिफ्टी सिक्स सेंटिमीटर यह आपके आ गया पहले का अंसर बढ़ियां दूसरी बात करते हैं दा मैंगनिफिकेशन यह देखिए इसका मैंगनिफिकेशन आपने बढ़े प्यार से लिख लिया इसको भी नोट कर लीजे और आपको इससे बहुत जादा हेल्प मिलने वाली है मेरे काल से आपने इसको नोट कर लिया होगा एक कदम और आगे बढ़ा लेते हैं एक नुमेरिकल और दिखते हैं क मैंने बताया था ना कि लार्ज फोकल लेंथ जो होती है फोकल लेंथ ऑबजेक्टिव की वो इसलिए होती है कि हमको लार्ज मैंगनिफिकेशन मिले लार्ज मैंगनिफिकेशन ये बता चुका हूँ दुबारा इसलिए कि आपके दिमाग तक पहुँचे लार्ज अपर्चर किसलिए लार्ज अपर्चर किसका अबजेक्टिव का क्यों पॉर ब्राइटर इमेज पॉर ब्राइटर इमेज पॉर ब्राइटर इमेज क्योंकि ज्यादा अबजेक्टिव बढ़ा रहेगा पर्चर ज्यादा लाइट खीचेगा और आपको चमकदार इमेज मिलने की संभावना बढ़ जाएगी ये मैं समझा चुका हूँ देखिए आया था इसलिए आपके सामने रखा मैं हटता हूँ इसको आप नोट कीजे एक नुमेरिकल हम लोग और लेंगे तो चलिए इसको नोट के लिए होगा बहुत ही अराम से नुमेरिकल रहते हैं कोई टेंशन आपको नहीं होगी एन एस्ट्रोनॉमिकल टेलिस्कोप एज अन एंगुलर मैंगिफिकेशन ओफ दी मैंगिटूट फाइव और डिस्टेंट अबजेक्ट तो एम की वैलू कितनी है पाँच और ये बराबर होती है एफो अपॉन एफी के इसकी वैलू दीए एफो प्लस एफी जो की एल के बराबर होती है और ये 36 दे रखी है तो मैंने लिखा 36 calculate the focal length of the objective and focal length तो 36 लिख दिया है इसकी जेगा और यहां से मैंने वैलू लिखी एफो की पाइवी और एफी तो 6 एफी बराबर 36 तो एफी बराबर 6 सेंटिमीटर और फिर एफो कितना हो जाएगा 36 minus FE 36 minus 6 which is equal to 30 सेंटिमीटर यह आपका अंसर हो गया बस देखी कितना असान है फोड़ा सा बात पकड़े रही है मज़ा आता रहेगा इसको आप नोट कर लीजे मेरे काल से बिलकुल असानी से आप कर पाए होंगे अब यह तो बात हो जाती है बेटा की टेलिस्कोप भी देख लिया compound microscope भी देख लिया simple भी देख लिया अब देखते हैं हम लोग reflecting type telescope इसके फायदे भी अभी गिनाएंगे आपको तो देखें reflecting telescope क्या है दो figures आप दिमार्ग में रखें यह newtonian reflecting telescope है it consists of a large concave mirror यह concave mirror था यह किस से बनाता alloy of copper and tin से यह क्या था alloy of newton साब ने बनाया था alloy of copper and tin and 10 इससे यह बनाया था इन्होंने तो इससे इन्होंने इसको बनाया यह जो कौन के mirror लगा है light parallel infinite से आ रही है parallel light fall करती है फिर converge करती है focus पर तो converge करने से पहले ही इन्होंने यहाँ पर एक plane mirror लगाया 45 degree angle पर 45 degree पर तो यह ray यहाँ पर पड़ी बीच में intercept हुई और इससे reflect कर गई reflect करके हमने eyepiece लगा दिया और eyepiece लगाने से हमने इसको अराम से देख लिया magnified image काफी बन जाती है तो यहाँ पर reflection है कहीं देखिए lens नहीं इस्तमाल हुआ है reflect reflect and यहाँ देखने के लिए हमने इस्तमाल की है eyepiece दूसरी बात करते हैं कैसे grain reflecting telescope it consists of a large concave parabolical primary mirror having a hole at its center यह देखिए यह आपका parabolical यह आपका parabolic shape का एक mirror है इसके बीच में एक hole है इसका भी practice कीज़ेगा एक्जाम में पूछ लिया जाता है यहाँ छेद है तो यह parallel race पड़ी उसके बाद secondary mirror यहाँ लगा देते है focus से पहले यहाँ पर race पड़ी फिर वो intercept करा देते हैं इस hole के आसपास तो इस hole के आसपास हमें eye या image formation होता है और eye piece से हम देख लेते हैं यहाँ भी सारा काम देखिए reflection सही है reflection यह reflection फिर eye piece देखने के लिए तो यह reflecting telescope है और reflecting telescope का फाइदा क्या है वो आपको अगली slide में यहाँ दिखने वाला है यह देखिए यहाँ पर इसमें advantages है कि जो reflecting type telescope होते हैं क्या advantage देते हैं तो पहला advantage क्या है एक concave mirror of large aperture as high gathering power and absorbs very less amount of light यह यहाँ पर जो concave mirror हम लगा रहे हैं parabolical objective mirror या यह concave mirror इसमें ray जब टकराती है तो absorb कम होती है और ज़्यादा बड़ा इसको बना सकते हैं तो ज़्यादा ray टकराएगी तो हमारी image brighter बनेगी finally है ना और यह absorb भी नहीं करते हैं reflection होता है तो absorption कम होता है तो हमारा loss भी intensity of light का नहीं होता है यह large apertures का बन सकता है the final image formed in reflecting telescope is very bright मैंने बोला ना कि काफी bright image formation होता है so even very distant or faint stars can be easily viewed यहाँ बहुत दूर से आप देख रहे हैं तो किसी भी star को जो faintly चमक रहा बहुती कम चमक है उसको भी आप पकड़ पाते हैं इससे दूसरी बात due to large aperture of the mirror use the reflecting telescope has high resolving power large mirrors use कर सकते हैं तो उससे जो resolving power है आपकी aperture बढ़ने से दो चीजों को साफ डंग से अलग-अलग देख पाना दो चीजें करीब करी में उसको अलग से distant देख पाना is known as a resolving power वो अच्छी रहती है as the objective is a mirror and not a lens it is free from chromatic aberration क्योंकि यहां reflection हो रहा है तो कोई chromatic aberration मिलेगा नहीं lenses में chromatic aberration मिलता है chromatic aberration क्या होता इन्हीं lectures के शुरू में मैंने बताया lecture number one में ray optics का जहां पर जो rays होती हैं वो सारी एक जगा नहीं मिलती जाके तो जब एक जगा नहीं मिलती है तो वहां पर chroma colors फैल जाते हैं क्योंकि आप जानते हैं अलग-अलग wavelength के लिए अलग-अलग refractive index होता है तो ray पढ़ी और उसमें से 7 color हैं तो 7 color अलग-अलग मिल गए तो वहां पर आपको धुंदलापन दिखने लगता है color फैल जाते हैं तो वो दिक्कत होती है reflection में reflection में ऐसा हो नहीं रहा है तो कोई chromatic aberration की दिक्कत नहीं है आप समझ पाए होंगे जो मैंने बताया वरना आप chapter number 1 देख सकते हैं यहां पर ray पढ़ी और यह white light अगर है तो इसमें 7 color हैं पता लगा अलग-अलग color ऐसे match कर जाते हैं यहां से यहां तक color फैल जाता है violet कहीं, blue कहीं, red कहीं, yellow कहीं तो इससे आपको साफ image sharp नहीं मिलती spherical aberration यह होता है कि अगर हम parabodiacal जब ले लेते हैं mirror तो उस case में जो rays होती हैं वो सब की सब आके एक जगा converge कर जाती है अगर हम parabodiacal नहीं लेंगे parabolic mirrors तो यह जो आपकी paraxial rays हैं यह कहीं आके cut करेंगी और जो marginal जो principal axis से दूर हैं वो आके कहीं और cut करेंगी ऐसे तो दो image formation हों तो यह spherical aberration है इस aberration मतलब defect और यह chromatic है तो chromatic और aberration elevation नहीं मिलती जो lenses होते हैं उनको अगर हम बड़ा बनाने जाएंगे तो बड़े बनाने में एक तो खर्चा बहुत आता है और खर्चा हो जाने के बाद भी costing के बाद भी वह बहुत हैवी हो जाते हैं बहुत मलो बड़ा लोगे तो किनारों पर ही लगाओगे जैसे मैं lens दिखा हूँ आपको थोड़ा feel कराने के लिए यहाँ lens है एक lens यही दिख रहा है मेरे पास यह जैसे lens है चोटा lens है तो कहीं भी lens में reflection कराना है तो इसको ऐसे ही तो फसा सकते हो तब ही तो reflection होगा बही ऐसे होगा लेकिन अग टूटने का खतरा नहीं है अगर यह बड़ा भी हो जाएगा एक तरह प्रिंटिंग कर दी और पूरा fix कियो है हिलेगा नहीं लेकिन अगर यह lenses बड़े हो जाएंगे ऐसे फसाने में हैवी है तो यह टूट जाएगा बहुत जल्दी या risky रहेगा आप मेरे क्याल से सायद इ कि physics आसान भाषा में समझ में आये और आपके numerical निकलने चले जाएं सारे derivation सीखें तो जट से अर्विंद Academy चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ध्यान लखिएगा अगर यह वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कीजेगा अपने अर्विंद Academy चैनल जो आपका चैनल है उसको सब्सक्राइब करिएगा इसका PDF चाहिए तो आप अर्विंद Academy चैनल को जोइन कर सकते हैं वहाँ इसका PDF में दे दूँगा थैंक यू वेरी मॉच विश यू अल दे वैस